शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। महाराष्ट्र सरकार के आदेश के अनुसार कोविड 19 के प्रादुर्भाव को ध्यान में रखते हुए प्रायोगिक तत्वों पर कुछ बसें चलाने का निर्णय लिया गया, जिसमें कलमेश्वर बस स्टैंड से कुछ बसों की आवाजाही सावनेर और काटोल के लिए की जा रही है।
महाराष्ट्र सरकार के आदेश के अनुसार कोविड 19 प्रादुर्भाव को ध्यान में रखते हुए प्रायोगिक तत्वों पर कुछ बसें चलाने के निर्णय लिया गया है। कुछ बसें चलाने का निर्णय लिया गया है, जिसमें से कलमेश्वर बस स्थानक से कुछ बसों की आवाजाही सावनेर और काटोल के लिए की जा रही है, जिससे कलमेश्वर बस स्थानक पर आने वाली सभी बसों को काटोल और सावनेर आगार से बसों को सैनिटाइज करके बस स्टैंड पे लाया जा रहा है, जिसके बाद बसें कलमेश्वर में आ रही है। अब तक जिन बसों को यहां से रवाना किया है, जिसमें सावनेर की दो और काटोल की एक ऐसी एक ऐसी ट्रिप की गई है। एक बस में सिर्फ 22 यात्री जा सकते हैं। भले ही कलमेश्वर बस स्थानक से अंशतः बसें शुरू हो गई हो, लेकिन अभी भी यात्री की संख्या नहीं दिखाई दे रही है।
नहीं, फिलहाल तो कोविड नाइन्टीन के हिसाब से यात्रियों का कुछ भी रिस्पांस नहीं मिल रही है। एक गाड़ी में लगभग चार पाँच छः लोग इधर से आवाजाही में, इधर से जाने में फिलहाल में मिल रहे हैं। आज तक के अभी तक के सवेरे सावनेर एक, सावनेर एक, काटोल की दो फेरियाँ हो चुकी है फिलहाल में, और सावनेर को शाम को छः बजे एक गाड़ी और सावनेर की और एक गाड़ी आएगी। बसेस के सैनिटाइजेशन के बारे में कहना पड़ेगा तो आगर पाथड़ी पे बसेस को सैनिटाइजेशन डेली बस निकलने के पहले किया जाता है। अब बात ऐसा है कि कोविड प्रादुर्भाव की वजह से फिलहाल के कंडीशन में प्रवासी जो है उनके मन में धास्ती पैदा हो गई है, जो कि बाहर निकलने को नहीं देखते। उस कारण गाड़ी में प्रवासियों का संख्या बहुत ही कम है। अब धीरे धीरे जैसी सुविधा चालू होगी वैसी प्रवासी की संख्या बढ़ेगी। इसकी वजह से एक गाड़ी में एक ट्रिप में बाईस यात्री ले जाने की अपने को परमिशन दी गई है।
कलमेश्वर बस स्टैंड से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहोड़ के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.